नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों mera ration 2.0 app Se ration card में नया फैमिली का नाम जुड़ना शुरू हो गया है। अगर आप राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम को जोड़ना चाहते हैं या फिर राशन कार्ड में मेंबर के नेम को डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों अब इसके लिए कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। अब आप घर बैठे अपना मोबाइल फोन के माध्यम से सिर्फ पाँच मिनट में राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम को जोड़ सकते हैं या फिर राशन कार्ड में मेंबर के नेम को डिलीट कर सकते हैं। और भी सर्विस है जो आप घर बैठे अपना मोबाइल फोन के माध्यम से राशन कार्ड रिलेटेड काम कर सकते हैं। तो अगर आप राशन कार्ड में घर बैठे मेंबर के नेम ऐड करना चाहते हैं या फिर मेंबर के नेम डिलीट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। इस वीडियो में हम पूरी डिटेल्स में Step by Step करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों उसके लिए सबसे पहले मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है mera ration 2.0। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ऐप यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है और ये ऐप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। और दोस्तों इस ऐप में बहुत ही बड़ी अपडेट किया गया है। इस ऐप में नए नए सर्विस को ऐड किया गया है जो घर बैठे आप यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले इस ऐप को अपना मोबाइल में इस तरीका से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से ऐप को ओपन कर लेना है, अलाउ करना है। इस तरीका से यहाँ पे देखिए ऐप ओपन होना शुरू हो गया है। यहाँ पे लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है, उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा गेट स्टार्ट के ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है लॉगिन करने के लिए, बेनिफिशियरी का और डिपार्टमेंट यूजर्स का। तो यहाँ पे क्या करना है, बेनिफिशियरी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, लॉगिन विथ ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए अब हम लॉगिन विथ ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है। ओटीपी टाइप करने के लिए ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ओटीपी को टाइप करना है, जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पे जो ओटीपी गया है इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो हमने यहाँ पे ओटीपी को टाइप कर लिए हैं। चलिए वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए ओटीपी वेरीफाइड सक्सेसफुली हो गया है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्रिएट एम पिन के ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, तो क्रिएट now के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे अपना मनपसंद से फोर डिजिट का एम पिन यहाँ पे क्रिएट करना होगा। तो चलिए इस प्रकार से हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर से आपको यहाँ पे जो भी आपने टाइप किए हैं एम पिन नंबर, यहाँ पे आपको फिर से वही पिन नंबर को यहाँ पे टाइप करना है। तो चलिए इस प्रकार से हम टाइप करते हैं। उसके बाद क्रिएट एम पिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद ओके के ऑप्शन पे क्लिक करना है, अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए इस प्रकार से हम इस ऐप में लॉगिन हो गए हैं, जो कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और इसी ऐप के मदद से आप घर बैठे राशन कार्ड में सब कुछ आप यहाँ से इस्तेमाल कर सकते हैं, सब कुछ यहाँ से यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप यहाँ से डिजिटल राशन कार्ड को भी डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे जो डाउनलोड का लोगो दिख रहा है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहीं से आप जो है कि तुरंत का तुरंत जो है कि डिजिटल राशन कार्ड को अपना मोबाइल फोन में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों राशन कार्ड में अगर आप नया फैमिली का नाम को जोड़ना चाहते हैं या फिर मेंबर्स के नेम को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है मैनेज फैमिली डिटेल्स के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए राशन कार्ड में जितना भी मेंबर्स का नाम है सभी मेंबर्स का नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे आपको ये भी देखने के लिए मिल जाता है कि राशन कार्ड में कितना मेंबर्स का जो है कि ई के वाई सी कंप्लीट है या फिर पेंडिंग है, इस प्रकार से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि राशन कार्ड में जितना भी मेंबर्स का नाम है तो टोटल यहाँ पे आप देख रहे हैं चार मेंबर्स का नाम देखने के लिए मिल जाता है। और मेंबर्स के सामने यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है कि राशन कार्ड में आधार ई के वाई सी कंप्लीट है या नहीं है। अगर ई के वाई सी कंप्लीट नहीं है तो यहाँ पे नोट वेरीफाइड देखने के लिए मिलता है। राशन कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, मेंबर्स आईडी क्या है, आधार नंबर क्या है, सब कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप राशन कार्ड में मेंबर के नेम को डिलीट करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए सभी मेंबर्स का नाम यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। इन सभी में से जिसका आप नाम डिलीट करना चाहते हैं उसके सामने यहाँ पे देखिए डिलीट का एक लोगो देखने के लिए मिल जाता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है यस के ऑप्शन, यस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है कि किस रीजन से आप जो है कि राशन कार्ड में मेंबर के नेम को डिलीट कर रहे हैं। तो ऐसे यहाँ पे आप देख रहे हैं चार ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर मेंबर्स का डेथ हो जाता है, मृत हो जाता है और उसका नाम को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे डेथ वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। या फिर मैरिज हो जाता है यानी शादी हो जाती है और उस नेम को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और अगर आप अदर रीजन से डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पे अदर का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम डेथ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कन्फर्म के ऑप्शन, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके राशन कार्ड में मेंबर के नेम को आप डिलीट कर सकते हैं। या फिर अगर आप राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम को जोड़ना चाहते हैं और इसके लिए अगर आप कहीं भी नहीं जाना चाहते हैं, घर बैठे अपना मोबाइल फ़ोन के माध्यम से अपडेट करना चाहते हैं, नया फैमिली का नाम को ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ऐड न्यू मेंबर के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऐड फैमिली मेंबर का एक पेज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जो नौ स्टेप में आपको जो है कि फॉर्म को फिलअप करना होगा। नौ स्टेप में फॉर्म को फिलअप करके नया फैमिली का नाम को ऐड करना होगा।
पहला स्टेप में सबसे पहले जो है कि अपना पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करना है। तो पर्सनल डिटेल्स को फिलअप करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे जो है कि अपना नाम को टाइप करना है, यानी जिस मेंबर के नेम ऐड कर रहे हैं उस मेंबर का नाम को यहाँ पे इंग्लिश में नाम को टाइप करना है और जो आधार कार्ड पे नाम होगा वही सेम नाम को यहाँ पे टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे हिंदी में नेम को टाइप करना है मेंबर का। यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है, जो भी जेंडर होगा यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे मदर्स नेम को टाइप करना है इंग्लिश में, यहाँ पे मदर्स नेम को टाइप करना है हिंदी में, यहाँ पे फादर्स नेम को टाइप करना है इंग्लिश में, यहाँ पे फादर्स नेम को टाइप करना है हिंदी में, यहाँ पे मैरिड स्टेटस को सिलेक्ट करना है कि आप मैरिड हैं या अनमैरिड है, जो भी होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इंडियन को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए इस प्रकार से हम सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर को टाइप करना है, ईमेल आईडी को टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दूसरा स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है, जिसमें जनरल डिटेल्स के बारे में यहाँ पे देना होगा। तो अगर आपका वोटर आईडी कार्ड बना हुआ है, अगर आपके पास ईपीआईसी नंबर है तो यहाँ पे टाइप करना, अगर नहीं है तो इस वाले ऑप्शन को छोड़ देना है। अगर आपके पास मनरेगा कार्ड है तो इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और मनरेगा का पूरा डिटेल्स यहाँ पे देना होगा। अगर नहीं है तो इस वाले भी ऑप्शन को छोड़ देना है। बस यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप करना है, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए तीसरा स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे ऑक्यूपेशन को सिलेक्ट करना है कि आप कौन सा काम करते हैं। तो जो भी आप काम करते हैं यहाँ पे सिलेक्ट करना है। ऐसे यहाँ पे आप देख रहे हैं बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। आपका एनुअली इनकम क्या है यहाँ पे टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए चौथा स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना कास्ट कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, जो भी आपका कास्ट होगा यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि हेड ऑफ फैमिली के साथ आपका क्या रिलेशनशिप है, तो यहाँ पे रिलेशन को सिलेक्ट करना होगा। तो जो भी रिलेशन होगा तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से नहीं आते हैं, किसी अदर कैटेगरी से आते हैं, तो फिर आपको जो है कि कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना होगा। तो जैसे हम इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो अब यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पांचवा स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है, जिसमें यहाँ पे बैंक डिटेल्स देना होगा। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करना है और यहाँ पे बैंक डिटेल्स देना है। सबसे पहले यहाँ पे अकाउंट नंबर को टाइप करना है, बैंक नेम को सिलेक्ट करना है, ब्रांच नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे बैंक का आईएफएससी कोड को टाइप करना है। और अगर आप बैंक डिटेल्स देना नहीं चाहते हैं तो इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए छठा स्टेप का यहाँ पे पेज ओपन हो गया है, जिसमें यहाँ पे देखिए मेंबर फिजिकल डिटेल्स के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है। अगर आप एक नॉर्मल व्यक्ति हैं, अगर आपके अंदर किसी प्रकार का डिसेबिलिटी नहीं है, विकलांग नहीं है, तो आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और अगर आपके अंदर किसी प्रकार का डिसेबिलिटी है, विकलांग है, तो इस बॉक्स पे टिक आउट करना है और जो भी यहाँ पे डिटेल्स पूछा जा रहा है यहाँ पे आपको देना होगा।
तो चलिए हम एक नॉर्मल व्यक्ति है तो क्या करते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए सातवां स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो गया। इसमें अगर आप डिटेल्स देना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करके यहाँ से जो भी डिटेल्स मांगा जा रहा है यहाँ पे देना है। अगर नहीं देना चाहते हैं तो इस बॉक्स पे टिक आउट नहीं करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देखिए आठवां स्टेप का पेज यहाँ पे ओपन हो गया है, जिसमें कुछ आपको डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है। सबसे पहले यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एड्रेस प्रूफ में आपके पास कौन सा डॉक्यूमेंट है, तो जो भी आपके पास एड्रेस प्रूफ में डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मेरे पास आधार कार्ड है तो आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। टाइप करना है डॉक्यूमेंट इशू डेट, तो यहाँ पे जो आपने आधार कार्ड सेलेक्ट किए हैं तो इसका इशू डेट क्या है जो भी होगा यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं इशू डेट को इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पे जो आपने डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट किए हैं वही सेम डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड करना है। तो हमने यहाँ पे आधार कार्ड को सिलेक्ट किया है तो यहाँ पे आधार कार्ड को अपलोड कर देंगे, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। अपलोड करने के लिए ब्राउज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप कैमरा से डायरेक्ट खींचकर अगर अपलोड करना चाहते हैं तो कैमरा वाले पे क्लिक करना है। अगर आप गैलरी में रखे हुए हैं आधार कार्ड को तो यहाँ पे देखने को मिल जाएगा गैलरी, गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके आधार कार्ड को सिलेक्ट करके अपलोड कर देना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अदर मैंडेटरी डॉक्यूमेंट आपके पास कौन सा है, तो जो भी आपके पास अदर मैंडेटरी डॉक्यूमेंट होगा यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो चलिए मेरे पास यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। तो मेरे पास पासपोर्ट है तो यहाँ पे पासपोर्ट को सिलेक्ट करेंगे, दे रहे हैं तो यहाँ पे एक टाइप करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पासपोर्ट का क्या इशू डेट है तो यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करना होगा। तो चलिए यहाँ पे हम डेट को सिलेक्ट कर लेते हैं, जिस डेट में हमने पासपोर्ट को बनाया है उस डेट को यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जो आपने यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं वही डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, जिसका साइज यहाँ पे बताया गया है। इसी प्रकार से जो भी आपसे डॉक्यूमेंट का यहाँ पे मांग किया जा रहा है डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने सारा कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिए हैं। अब आपको क्या करना है, तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार एक पेज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे रीडिंग कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा बॉक्स, बॉक्स पे टिक आउट करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सबमिट, सबमिट के ऑप्शन पे जैसे क्लिक करते हैं तो आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, ओटीपी को फिलअप करना है। उसके बाद जैसे आप फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके राशन कार्ड में नया मेंबर जोड़ने के लिए यहाँ से रिक्वेस्ट दर्ज हो जाता है। तो अगर आप राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम जोड़ना चाहते हैं और इसके लिए अगर आप कहीं नहीं जाना चाहते हैं तो इस तरीका से आप घर बैठे अपना मोबाइल फ़ोन के माध्यम से राशन कार्ड में नया फैमिली का नाम को ऐड कर सकते हैं और इसका स्टेटस को आप यहीं से देख सकते हैं कि मेरा स्टेटस क्या है, यहीं पे आपके सामने देखने के लिए मिलेगा। और इसी प्रकार से इस ऐप में बहुत सारे यहाँ पे सर्विस दिया गया है जो आप घर बैठे यूज कर सकते हैं, घर बैठे इस्तेमाल कर सकते हैं।